नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Vinu education point में। दोस्तों आज के इस वीडियो में देखेंगे हम लोग सेट नंबर 25। कितना देखेंगे? सेट नंबर 25। और सुन ध्यान रखना, इससे पहले हम लोग 1 से लेकर 24 तक का रिवीजन कर चुके हैं, ठीक है। अगर आप रिवीजन नहीं किए इनका तो अलग प्लेलिस्ट बना दिया, जाके फटाफट रिवीजन कर लीजिए। और सुन ध्यान रखना, ये सीरीज नंबर 5 में सेट नंबर 25 है, लेकिन सीरीज 4 तक दोस्तों ध्यान रखना 130 प्लस हम लोग प्रैक्टिस लगा चुके हैं, ठीक है। अगर आप इन सभी का रिविजन नहीं किए हैं तो जाके फटाफट रिविजन कर लीजिए, जिसका 70 प्लस स्कोर नहीं आ रहा है। और सुन ध्यान रखना, ओनली 2 महीना अब समय बचा हुआ है, 2 महीना में अच्छे से आप लोग तैयारी कीजिए, जो भी सेक्शन आपका छूटा हुआ है उसको आप कवर कीजिए, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत कीजिए, तभी जाके आपका दोस्तों इसमें रिजल्ट होगा। और 70 प्लस हर हाल में हम लोग को यहाँ पे करना है, तब जाके रिजल्ट होगा, ठीक है, ध्यान रखना इस को। तो चलिए सो वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले सुना, आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करना। और सुन ध्यान रखना, अगर इसका pdf चाहिए तो pdf आपको मिल जाएगा Telegram चैनल पर। Telegram ज्वाइन करके आप pdf भी ले सकते हैं, जिसका लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ये सेशन आपको कैसा लगता है कमेंट करना और इस सेशन को आप लाइक कर देना। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे दोस्तों, क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कह रहा है कि तेरह ताली, क्या यहाँ पे तेरह ताली डैश का लोक नृत्य है, यानी कि तेरह ताली बताना है कहाँ का लोक नृत्य है। तो याद रखना ये मध्य प्रदेश का हो जाएगा, कहाँ का होगा? मध्य प्रदेश, ऑप्शन बी हो जाएगा। और याद रखना मध्य प्रदेश में ये दोस्तों जो है आदिवासियों के द्वारा ये मनाया जाने वाला लोक नृत्य है, ठीक है, ध्यान रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे, कौन सी संधि कर है कि 5 परमाणु हथियार शक्तियों और संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के 5 अस्थायी सदस्यों द्वारा शेष विश्व पर 1968 में लागू किया था, ठीक है, परमाणु हथियार शक्तियों को। याद रखना इसका राइट आंसर यहाँ से डी हो जाएगा, ये अप्रसार संधि के द्वारा दोस्तों ये लागू हुआ था, ठीक है, ऑप्शन डी यहाँ से ध्यान रखना। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे, कह रहा है कि भारत का पहला इंजीनियरिंग कॉलेज कहाँ है। देखिए भारत का पहला इंजीनियरिंग कॉलेज आपको आपको बताना है, तो याद रखना ये रुड़की हो जाएगा, क्या होगा ये रुड़की में स्थित है, ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कह रहा है कि व्हीलर द्वीप, यहाँ पे व्हीलर द्वीप जहाँ से कह रहा है कि सतह से सतह मार करने वाली अग्नि मिसाइल का परीक्षण किया गया है, यह किसके निकट स्थित है? यह दोस्तों जो है किसके निकट स्थित है? व्हीलर द्वीप। तो याद रखना ये ओडिशा के तट के निकट स्थित है, ठीक है, ऑप्शन यहाँ से ए आपका राइट हो जाएगा। और दोस्तों याद रखना ये जो आपका है ये व्हीलर द्वीप में दोस्तों अग्नि मिसाइल जो है ये सतह से सतह मार करने वाली दोस्तों ये अग्नि मिसाइल है, ठीक है, इसका परीक्षण किया गया है उड़ीसा के तट पे दोस्तों ये स्थित है व्हीलर द्वीप। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे, क्या कह रहा है कि भारतीय राजनीतिक पार्टी, क्या यहाँ पे भारतीय राजनीतिक पार्टी सीपीआई, क्या यहाँ पे सीपीआई का आपसे पूछ रहा है कि पूरा नाम क्या है, सीपीआई का फुल फॉर्म आपसे पूछ रहा है। तो याद रखना क्या होगा ये कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया, क्या होगा ये communist party of India, option यहाँ से सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कह रहा है कि निम्नलिखित में से वह कौन सा यहाँ पे व्यक्ति है जो संसद सदस्य नहीं होता है लेकिन जैसे संसद की, आ, संसद को संबोधित करने का अधिकार है, ठीक है, यानी कि वो संसद का सदस्य नहीं है लेकिन वो संसद को संबोधित कर सकता है, कौन व्यक्ति होता है? तो याद रखना ये भारत का अटॉर्नी जनरल होता है। कौन होता है? भारत का अटॉर्नी जनरल, ऑप्शन यहाँ से डी आपका करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कह रहा है कि भारत को गणतंत्र क्यों कहा जाता है, बताना यहाँ पे भारत को गणतंत्र क्यों कहा जाता है। तो याद रखना ये डी हो जाएगा, यहाँ राज्य का प्रमुख निर्धारित अवधि के लिए निर्वाचित होती है, ठीक है। मेन पॉइंट दोस्तों ये निर्वाचित होती है, ठीक है। ऑप्शन यहाँ से डी आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और भारत गणतंत्र कब बना था, तो याद रखना जिस समय संविधान लागू हुआ था, जिस दिन, यानी कि छब्बीस जनवरी दोस्तों उन्नीस सौ पचास को दोस्तों जो है भारत पूर्ण रूप से गणतंत्र हो गया था, यानी कि संविधान लागू हो गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे क्या पूछ रहा है, भारत के राष्ट्रपति के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, यानी कि राष्ट्रपति के संबंध में कौन सा कथन यहाँ पे सही है चुनना है, ठीक है। यहाँ पे बोल रहा है कि प्रत्येक आम चुनाव के पश्चात वह संसद के प्रथम सत्र को संबोधित करते हैं, ये आपका कथन सही है, ठीक है। ऑप्शन ए यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे, कह रहा है कि भारतीय संविधान में विधायिका में अध्यक्ष पद और उसकी भूमिका किस संविधान से लिया गया। देखिए यहाँ पे क्या कर रहा है, भारतीय संविधान में जो है विधायिका में जो अध्यक्ष पद होता है और उनकी जो भूमिका होती है यह किस देश के संविधान से लिया गया है, तो याद रखना ये ब्रिटिश के संविधान से लिया है, ठीक है। ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। और याद रखना आयरलैंड के संविधान से दोस्तों क्या लिया है, तो याद रखना राज्य का नीति निर्देशक सिद्धांत कहाँ से लिया है, आयरलैंड के संविधान से लिया है, याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे, भारतीय संघवाद को किसने दोस्तों जो है सहकारी संघवाद कहा था, भारतीय संघवाद को किसने संघ, सहकारी दोस्तों जो है संघवाद कहा था, याद रखना ये क्या होगा, डी हो जाएगा, केसी व्हीलर। क्या होगा ये, केसी व्हीलर, ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कर देना। और दोस्तों ध्यान रखना ये जो आपका सेट है, ध्यान रखना ये पच्चीसवां सेट हम लोग यहाँ पे लगा रहे हैं, ठीक है। ये खान सर का सीरीज नंबर फाइव में पच्चीसवां सेट है, इससे पहले हम लोग सीरीज फोर तक में एक सौ तीस प्लस सेट लगा चुके हैं, ठीक है। अगर इन सभी का आप रिवीजन नहीं किए हैं या आपका अच्छा स्कोर नहीं आ रहा तो जाके आप फटाफट सभी सेट का रिवीजन कीजिए, ठीक है। और दोस्तों ध्यान रखना ओनली दो महीना समय है, दो महीना अपने आप को दे दीजिए, हंड्रेड परसेंट आपका रिजल्ट हो जाएगा, ठीक है। और दो बजे वाला क्लास आप लोग जो है ज़रूर ज्वाइन करेंगे। और दोस्तों संडे को जो आपका दस बजे से टेस्ट होता है ग्रुप टेस्ट, वो भी आप लोग ज़रूर ज्वाइन करना, बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगा। और संडे का जो दोस्तों टेस्ट होता है संडे का, उसका दोस्तों जो है डिस्कशन रात के आठ बजे होता है, ठीक है। और डेली दो बजे लाइव क्लास आपको दे रहे हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे दोस्तों क्या पूछ रहा है, कह रहे कि भारतीय संविधान के उद्देशिका में, क्या यहाँ पे भारतीय संविधान के उद्देशिका में परिवर्तन किस संशोधन अधिनियम द्वारा किया गया। देखिए उद्देशिका में दोस्तों जो है एक बार संशोधन हुआ, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, उद्देशिका या प्रस्तावना में एक बार संशोधन हुआ है, ये कौन सा संशोधन हुआ है, तो याद रखना ये बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ है उन्नीस सौ छिहत्तर में, ठीक है। ऑप्शन यहाँ से सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कह रहा है कि जंप बॉल, क्या यहाँ पे जंप बॉल शब्द का संबंध किस खेल से है, जंप बॉल शब्द का संबंध किस खेल से है, तो याद रखना बेस बॉल से, किससे हो जाएगा, बेस बॉल से। ऑप्शन यहाँ से ए आपका करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कह रहा है कि मृदा, क्या यहाँ पे विश्व मृदा दिवस निम्नलिखित में से किस दिन मनाया जाता है? विश्व मृदा दिवस दोस्तों मनाया जाता है, याद रखना 5 दिसंबर को। कब? 5 दिसंबर को। ऑप्शन यहाँ से सी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कह रहा है कि डैश वह मुद्रा है जिसे भुगतानकर्ता और प्राप्तकर्ता के बीच विश्वास के कारण विनिमय के माध्यम से रूप में दोस्तों जो है स्वीकार किया जाता है। कौन सी मुद्रा होता है वो? तो याद रखना ये प्रत्ययी मुद्रा होता है। क्या होता है? प्रत्ययी मुद्रा। ऑप्शन यहाँ से बी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कह रहा है कि वास्तविक मजदूरी दर के बारे में बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन यहाँ पे सही है। वास्तविक मजदूरी दर, यहाँ पे राइट आंसर ये सी हो जाएगा। वास्तविक मजदूरी दर श्रम की दोस्तों सीमांत उत्पादन के बराबर होता है, ठीक है, ऑप्शन सी यहाँ से याद रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे क्या पूछ रहा है, सापेक्ष निर्धनता का अर्थ क्या होता है? सापेक्ष निर्धनता का दोस्तों अर्थ जो होता है क्या होता है? तो याद रखना ये डी हो जाएगा, आर्थिक असमानताएं। क्या होगा ये? आर्थिक असमानताएं, ऑप्शन डी हो जाएगा। दो बजे दोस्तों आपको लाइव क्लास करवा रहे हैं, ध्यान रखना वो मिक्स क्वेश्चन वहाँ पे हम लोग देख रहे हैं, ठीक है, याद रखना वहाँ पे जीके और उसके बाद साइंस, उसके बाद आपका करंट अफेयर, इन सभी को वहाँ पे हम लोग कवर कर रहे हैं जो टॉप मोस्ट दोस्तों क्वेश्चन है जो एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है, ध्यान रखना इसको। इसीलिए दो बजे वाला आप लोग लाइव क्लास को जरूर ज्वाइन करना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे, नहरों का दोस्तों देश किसे कहते हैं? देखिए नहरों का देश बताना है किसे कहते हैं, तो नहर का देश दोस्तों बोलते हैं पाकिस्तान को। किसे बोलते हैं? पाकिस्तान को। ऑप्शन यहाँ से बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कह रहा है कि भारत में हरित क्रांति का जनक दोस्तों जो है किसे कहा जाता है? देखिए भारत में यहाँ पे है हरित क्रांति का जनक, तो याद रखना एम एस स्वामीनाथन हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगर यही विश्व लेवल पर आता तो नॉर्मन बोरलॉग हो जाता है, ठीक है, याद रखना। हरित क्रांति की शुरुआत उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में हुआ है, ये भी आप याद रखना। इसका सबसे ज़्यादा दोस्तों प्रभाव जो पड़ा था यानी कि गेहूँ के उत्पादन में सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ा था, गेहूँ का उत्पादन उसमें बढ़ा था, ठीक है। उसके बाद दूसरे स्थान पर यहाँ धान का खेती यानी चावल रहा था, ठीक है, ध्यान रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे क्या आप कह रहा है कि प्लूटो की खोज दोस्तों कह रहा है कि किसने किया, प्लूटो की खोज किसने की थी बताना है, याद रखना ये डी हो जाएगा, क्लाइड, यहाँ से क्लाइड टोम्बो, क्या होगा? क्लाइड टोम्बो, ऑप्शन बी आपका, सॉरी डी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कह रहा है कि अलकनंदा, क्या यहाँ पे अलकनंदा की कौन सी सहायक नदी कर्ण प्रयाग में मिलती है? कर्ण प्रयाग में मिलती है। यहाँ पे सभी प्रयाग को आपको लिखाए हैं, याद रखना सभी को, ठीक है। अलकनंदा और कौन सा नदी की सहायक नदी है जिसको मिला के कर्ण प्रयाग में मिलती है? तो अलकनंदा और दोस्तों दूसरा नदी पिंडर है, पिंडर और अलकनंदा के संगम को दोस्तों कर्ण प्रयाग होता है, यानी कि कर्ण प्रयाग में ये दोनों जाके मिलती है, ऑप्शन बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे, निम्नलिखित में से किसे कह कि पर्वतीय पर्यटन पर्यटन स्थलों की राजकुमारी के रूप में जाना जाता है। देखिए पर्वतीय पर्यटन स्थलों की राजकुमारी किसे कहते हैं, तो याद रखना इसका राइट आंसर क्या होगा, कोडई कनाल। क्या हो जाएगा ये, कोडई कनाल, ऑप्शन यहाँ से बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कह रहा है कि भारत में कॉफ़ी का सबसे ज़्यादा उत्पादन दोस्तों करने वाला राज्य बताना है। क्या है यहाँ पे कॉफ़ी है, तो कॉफ़ी याद रखना, क से कॉफ़ी, क से कर्नाटक, ऑप्शन क्या होगा यहाँ से सी आपका राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे, कह रहे कि बेतवा नदी, क्या यहाँ पे बेतवा नदी मिलती है। बेतवा नदी दोस्तों जो है किस नदी से मिलती है? तो याद रखना ये यमुना नदी से मिलती है। किससे? यमुना नदी से। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा? बी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे दिया है कि चंद्रगुप्त दोस्तों जो है किस वंश का शासक था। चंद्रगुप्त यहाँ पे पूछ रहा है किस वंश का शासक था, तो याद रखना ये मौर्य वंश का हो जाएगा। किस वंश का? मौर्य वंश का। ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कह रहा है कि बाबर का जन्म दोस्तों किस वर्ष हुआ। बाबर का जन्म दोस्तों यहाँ पे पूछ रहा है किस वर्ष हुआ, तो याद रखना इसका राइट आंसर ए हो जाएगा, चौदह सौ तिरासी ईस्वी में, ठीक है, ऑप्शन ए हो जाएगा। और जो ये पानीपत का जो पहला युद्ध हुआ था ये इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच, इसी युद्ध के बाद दोस्तों जो है मुगल साम्राज्य का जो है नींव पड़ा था, ठीक है, ध्यान रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे हर्षवर्धन, क्या यहाँ पे हर्षवर्धन की मृत्यु के बाद प्रतिहार, पाल एवं राष्ट्रकूट वंश के दोस्तों जो है राजाओं ने डैश पर अधि यहाँ पे जो है आधिपत्य प्राप्त करने के लिए दूसरे के साथ युद्ध किया था। दूसरे के साथ दोस्तों युद्ध जो किया था ये कहाँ पर, याद रखना इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका राइट आंसर यहाँ से 26 का बी हो जाएगा, कन्नौज। ऑप्शन यहाँ से बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है, कि भारत में पाषाणकालीन, क्या यहाँ पे भारत में पाषाणकालीन शिला चित्रकारी कहाँ पाई जाती है। शिला चित्रकारी दोस्तों जो है कहाँ पाई जाती है, याद रखना ये भीमबेटका हो जाएगा। क्या होगा? भीमबेटका। ऑप्शन यहाँ से बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कह रहा है कि इंडिका, क्या यहाँ पे इंडिका के लेखक कौन है, इंडिका का लेखक बताना है कौन है, तो यहाँ पे राइट आंसर अट्ठाईस का क्या होगा, बी हो जाएगा, मेगास्थनीज। क्या होगा ये मेगास्थनीज, ऑप्शन यहाँ से बी हो जाएगा। आप लोग अटेम्प्ट लेते रहिए और अटेम्प्ट लेते हुए लास्ट में बताना है कि कितना आपको स्कोर आएगा, ठीक है, स्कोर आया है, इससे आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और दोस्तों कंपटीशन ग्रुप में आपको बढ़ेगा कि इसको इतना नंबर आए तो मुझे क्यों कम आ रहा है, इसी से आपका जो है तैयारी बढ़ेगा, ठीक है, ध्यान रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे क्या पूछ रहा है, मुसमन मुसमम मुसमन बुर्ज का रहा है कि भारत के किस किले में स्थित है, तो ये दोस्तों याद रखना किस किले में स्थित है, तो उनतीस का राइट आंसर ए हो जाएगा, आगरा का किला। क्या होगा ये आगरा का किला, ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कह रहा है कि चट्टानों को काट कर बनाई गई सबसे पुरानी वास्तुकला कहाँ पर दोस्तों जो है पाई जाती है। चट्टानों को काट कर बनाई गई सबसे पुरानी वास्तुकला कहाँ पर बनाई पाई जाती है, याद रखना इसका राइट आंसर ही हो जाएगा बिहार। क्या होगा ये बिहार हो जाएगा, ऑप्शन यहाँ से बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है, कि निम्नलिखित में से कौन सा दोस्तों जैसे एक प्राचीन बौद्ध ग्रंथ है, सबसे प्राचीन बौद्ध ग्रंथ आपको यहाँ पे बताना है, ऑप्शन में कौन सा है, याद रखना ये अभिधम्म दोस्तों जो है अभिधर्म कोश, ये एक प्रकार का जो है प्राचीन बौद्ध ग्रंथ है, ऑप्शन यहाँ से डी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कह रहा है कि भारत में सबसे पहले दोस्तों कह रहा है कि कहाँ छात्र संगठन या सम्मेलन हुआ था, छात्रों का दोस्तों संगठन या सम्मेलन कहाँ पर हुआ था सबसे पहले, तो याद रखना ये हुआ था बिहार में। कहाँ हुआ था? बिहार, अपना ऑप्शन सी हो जाएगा।
नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कह रहा है कि बिहार में पाए जाने वाले खनिजों के स्थान दोस्तों कह रहा है कि सही मेल बताना है। देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा 33 का, आप अच्छे से याद रखना, ठीक है। यहाँ से सही आपको मेल कौन खाता है बताना है, ठीक है। चीनी का दोस्तों मिट्टी, चीनी मिट्टी दोस्तों भागलपुर जिला में, ये आपका बिल्कुल सही है, ठीक है। चूना पत्थर भोजपुर जिले और कैमूर के पठार, ये भी सही है। और टीन आपका गया जिला में, ये भी सही है। ऑप्शन यहाँ से डी हो जाएगा, उपरोक्त में से सभी, सभी खनिज को दोस्तों याद रखना, एग्जाम में पूछा जाता है और बिहार से क्वेश्चन भी पूछा जाता है एग्जाम में, ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे, क्या यहाँ पे वेबाज, क्या यहाँ पे वेबाज दोस्तों एसोसिएशन की स्थापना कहाँ हुई, यहाँ कहाँ पर हुई थी, याद रखना। इसका राइट आंसर क्या होगा, ए हो जाएगा दरभंगा। कहाँ होगा ये, दरभंगा। ऑप्शन यहाँ से ए आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है, करें कि निम्नलिखित में से मध्यकाल में बिहार आने वाले यात्रियों में प्रथम था। मध्यकाल में बिहार आने वाले यात्रियों में प्रथम कौन था बताना यहाँ पे। राइट आंसर यहाँ से अब्दुल लतीफ़ हो जाएगा। क्या होगा ये, अब्दुल लतीफ़। ऑप्शन यहाँ से सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कह रहा है कि बिहार में स्थित महात्मा गांधी सेतु की दोस्तों लंबाई कितनी है। याद रखना ये क्वेश्चन जो है बिहार के एग्जाम में 3-4 बार ऑलरेडी पूछा जा चुका है, ठीक है। बिहार में स्थित जो महात्मा गांधी सेतु है इसका लंबाई कितना है पूछ रहा है, तो याद रखना ये आपका हो जाएगा पाँच पॉइंट पाँच सौ पचहत्तर किलोमीटर, ठीक है। ऑप्शन यहाँ से बी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहे हैं, कह रहे कि पटना कलम, क्या यहाँ पे पटना कलम किससे संबंधित है, पटना कलम दोस्तों बताना है किससे संबंधित है। तो याद रखना ये जो है आपका संबंधित है चित्रकला से, किससे, चित्रकला से। ऑप्शन बी यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है, कह रहे कि गायब होता हुआ देश, क्या यहाँ पे गायब होता हुआ देश उपन्यास है एक, कह रहे कि किसने लिखा है, गायब होता हुआ देश उपन्यास के लेखक कौन है, तो याद रखना ये रणेंद्र हो जाएगा। क्या होगा, रणेंद्र। ऑप्शन यहाँ से डी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे, कह रहे कि भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में स्वदेशी आंदोलन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है, कौन सा कथन आपको बताना है सत्य नहीं है। तो याद रखना ये बी हो जाएगा, सैयद हैदर राजा कह रहे कि भारत में स्वदेशी आंदोलन का नेतृत्व कर रहे थे, ये क्या आपका बिल्कुल गलत है, ठीक है। बंगाल में स्वदेशी आंदोलन का मुख्य गीत जो दोस्तों रविंद्रनाथ टैगोर अमार सोनार बंगला लिखा था, ठीक है। अमार सोनार बंगला वर्तमान में किस देश का दोस्तों लोक वहाँ का दोस्तों राष्ट्रीय गीत है, तो याद रखना जो है ये बांग्लादेश का है। गणपति, गणपति शिवाजी महोत्सव का दोस्तों जो है यहाँ पे माध्यम बना था, ये भी सही है। 1907 में सूरत विभाजन ने दोस्तों जो है स्वदेशी आंदोलन को क्या किया था, कमजोर कर दिया था, ठीक है। सूरत विभाजन जो हुआ था 1907 में हुआ था, ये भी क्वेश्चन आपका पूछा जाता है, याद रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे, मदद ए मास, क्या यहाँ पे मदद ए मास अनुदानों में किससे किसने दोस्तों पूर्णतः जो है वंशानुगत बना दिया। मदद ए मास को कह रहा है कि यहाँ पे किसने पूर्णतः वंशानु वंशानुगत बना दिया, तो याद रखेंगे इसका राइट आंसर बहादुर शाह हो जाएगा। क्या होगा, बहादुर शाह, ऑप्शन डी आपका करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्या पूछ रहा है, कह रहे कि महाराष्ट्र सरकार ने राज्य के पहले ग्रीन अमोनिया, क्या यहाँ पे राज्य के पहले ग्रीन अमोनिया प्लांट के लिए किसके साथ समझौता किया है? ये किसके साथ समझौता किया है? तो याद रखना ये यहाँ से हो जाएगा Chambal fertilisation ferti, fertilisers and chemical limited से, ठीक है। ऑप्शन यहाँ से सी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है, यहाँ पे दिया है आपका F I H, F I H hockey से संबंधित है ये। F I H hockey five S महिला विश्व कप का खिताब किसने जीता है, कौन सा देश जीता है? याद रखना ये नीदरलैंड जीता है। कौन, कौन सा देश? नीदरलैंड, ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कह रहे कि अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ ने हॉकी टूर्नामेंट के प्रसारण के लिए किसके साथ समझौता किया है, किसके साथ ये समझौता किया है? तो याद रखना इसका राइट आंसर ये वाईकॉम 18 हो जाएगा। क्या होगा ये? वाईकॉम 18, ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे दिया है कि कॉरपोरेट सामाजिक जिम्मेदारी, क्या यहाँ पे कॉरपोरेट सामाजिक जिम्मेदारी के लिए राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार 2023 किसे प्रदान किया गया है? इंपॉर्टेंट रहेगा, करंट से भी आपको लगभग 5 क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है, याद रखना अच्छे से। करंट का टेंशन मत लीजिए, करंट आप लोग अभी मत पढ़िए, आपको जो 2 बजे क्लास करवा रहे हैं उसमें भी आपका जो करंट का रिविजन हो जाएगा, लेकिन अभी एग्जाम का दोस्तों डेट घोषित होते ही आप लोग को करंट हम करवा देंगे, ठीक है। करंट पर ज़्यादा फोकस मत कीजिए, अभी मेन सब्जेक्ट पर आप लोग फोकस कीजिए ज़्यादा। तो यहाँ पे देखिए ये कौन किसे मिला है ये पुरस्कार, तो याद रखना ये हो जाएगा ओडिशा माइनिंग कॉर्पोरेशन लिमिटेड को। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा, बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कह रहा है कि पेड़ की आयु का निर्धारण होता है। देखिए पेड़ पौधा जो होता है, पेड़ का आयु निर्धारण होता है ये किसके द्वारा होता है, तो याद रखना ये वार्षिक वलय की संख्या को गिन कर, ठीक है। ऑप्शन यहाँ से बी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है, कह रहे कि वर्णता, क्या यहाँ पे वर्णता हमारे शरीर में कह रहा है कि किस कोशिका की गड़बड़ी के कारण होता है, ये किस कोशिका की गड़बड़ी के कारण होता है, तो याद रखना ये शंकु कोशिका हो जाएगा। क्या होगा, शंकु कोशिका, ऑप्शन यहाँ से बी आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और ये दोस्तों आंख से संबंधित रोग है, ध्यान रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे, क्या पूछ रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा जीव कर रहा है कि पुनर्जनन, क्या यहाँ पे पुनर्जनन और मुकुलन द्वारा प्रजनन करता है, पुनर्जनन और मुकुलन के द्वारा दोस्तों यहाँ पे जनन करता है, प्रजनन करता है। याद रखना इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, हाइड्रा। कौन सा जीव है ये, हाइड्रा, ऑप्शन यहाँ से सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कह रहा है कि लोहमयता, क्या यहाँ पे लोहमयता का रोग जो है या जो श्वास के साथ जो है क्या अंदर लेने में लेने से होता है, याद रखना इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, लोह धूल। क्या होगा ये, लोह धूल दोस्तों लेने से, ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे, कह रहे हैं कि अस्थायी ऊतक के निर्माण के लिए एक अस्थायी संरचना, आकार और क्रिया अपनाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं। देखिए अस्थायी संरचना, आकार और क्रिया अपनाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं, तो याद रखना इसे विभेदन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, विभेदन, ऑप्शन ए यहाँ से राइट हो जाएगा।
चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे। वर्ष 1948 में किस पुर्तगाली अन्वेषक का कि यूरोप में भारत के लिए एक नए समुद्री मार्ग का खोज किया था? चौदह सौ अंठानवे में किसने किया था भारत का खोज? तो वास्को डेगामा। किसने? वास्को डेगामा, ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। और ये केरल के कालीकट तट पे दोस्तों उतरा था, जिसका स्वागत किया था वहाँ का जो राजा था जमोरी नामक दोस्तों जो है नाविक था वहाँ का, जमोरी नामक दोस्तों आदमी ने इसे इसका स्वागत किया था, ठीक है, ध्यान रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे, क्या यहाँ पे एक्वस, क्या यहाँ पे एक्वस बर्चेली डैश वैज्ञानिक किसका दोस्तों वैज्ञानिक नाम है? याद रखना इसका राइट आंसर यहाँ से बी हो जाएगा, ये जेबरा का, किसका है? जेबरा का, ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कह रहे कि भारत का प्रथम देसी रोटा वायरस, यहाँ पे देसी रोटा वायरस वैक्सीन का वैक्सीन जिसका नाम दोस्तों रोटावेक है, क्या है, किसके लिए ये है? तो याद रखना इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, ये अतिसार के दोस्तों जो कारण शिशु मृत्यु दर का सामना करने के लिए, ठीक है, ऑप्शन यहाँ से बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे, कह रहे कि उपकला, क्या यहाँ पे उपकला उत्तक का कौन सा प्रकार एक चपटी कोशिकाओं के पतले स्तर से बनता है जिसके किनारे अनियमित होते हैं, अनियमित होता है उसका किनारा, तो याद रखना ये क्या होगा, सल्की हो जाएगा, क्या होगा ये सल्की, ऑप्शन डी यहाँ से ध्यान रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे, एक निबल में दोस्तों कह रहे हैं कि कितने बीट्स होते हैं, ये सब क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है और अक्सर आप जो है गलती करके आएंगे, ठीक है। एक निबल में कितने बीट होते हैं, तो याद रखना ये चार होता है, कितना चार, ऑप्शन यहाँ से ए आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहे करें कि आज उपलब्ध अधिकांश कंप्यूटर डैश है। आज जो दोस्तों हम लोग कंप्यूटर जो उपलब्ध है, ये क्या पूछ रहा है कि कौन सी पीढ़ी का एक प्रकार से कंप्यूटर है, याद रखना इसका राइट आंसर यहाँ से बी हो जाएगा, चौथी पीढ़ी का, क्या होगा चौथी पीढ़ी का, ऑप्शन बी यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कह रहे कि भौतिक मात्रा चुंबकीय प्रभाव, क्या यहाँ पे चुंबकीय प्रभाव डैश की इकाई है, किसकी इकाई है, चुंबकीय प्रभाव की इकाई आपसे पूछ रहा है क्या है, तो छप्पन का राइट आंसर यहाँ से बी हो जाएगा, बेवर, क्या होता है चुंबकीय प्रभाव का बेवर, ऑप्शन यहाँ से क्या होगा बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कह रहा है कि एक सुई, क्या यहाँ पे एक सुई प्रवाह, प्रवाह में कह रहा है कि तरल पदार्थ में डैश हर बिंदु एक समान रहता है, कौन सा एक बिंदु दोस्तों जहाँ हर समान होता है, याद रखना ये वेग हो जाएगा, वेग हर बिंदु दोस्तों जब पदार्थ में हर समान होता है, ऑप्शन सी हो जाएगा। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पे नए हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। डेली यहाँ पे दोस्तों आठ बजे आपका जो है Bihar Police का सेट प्रैक्टिस करवाते हैं, ठीक है, और आपका दो बजे जो है दोस्तों दिन में आपका मैराथन क्लास करवाते हैं लाइव क्लास में, ठीक है, उसको भी ज्वाइन करना। और याद रखना ये जो है आपका सेट जो है खान सर का सीरीज नंबर फाइव में ये पच्चीसवां सेट है, ठीक है, यहाँ पे ध्यान रखना एक से लेके हम लोग चौबीस तक रिवीजन कर लिए हैं, इसका अलग प्लेलिस्ट बना दिए हैं, जाके फटाफट आप रिवीजन कीजिए, ठीक है, ध्यान रखना इस चीज़ को। और दोस्तों इस चैनल पर नए हैं तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करना और ये वीडियो आप जरूर लाइक कर देना और ये वीडियो कैसा लग रहा है ये कॉमेंट करना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे, गति के दूसरे समीकरण द्वारा किसके बीच संबंध दोस्तों दर्शाया गया है, गति के दूसरे समीकरण के द्वारा, तो याद रखना इसका राइट आंसर क्या होगा, ये बी हो जाएगा, स्थान और समय का, किसका स्थान और समय, ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखना।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे, ध्वनि के संचरण के दौरान माध्यम में कणों के उच्च घनत्व का क्षेत्र क्या कहलाता है? उच्च, उच्च घनत्व का जो क्षेत्र कहलाता है याद रखना ये संपीड़न कहलाता है। क्या कहलाता है? संपीड़न। ऑप्शन यहाँ से सी आपका करेक्ट हो जाएगा। और याद रखना ध्वनि को दोस्तों जो है गमन करने के लिए किसी न किसी माध्यम की आवश्यकता होती है, ठीक है। और सबसे ज़्यादा जो इसका जो गमन होता है ये ठोस में होता है, ठीक है, याद रखना। गति यहाँ पे ध्वनि के गति। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे, डैश वह गुण है जो एक तरल सतह के संकुचन का कारण बनता है। कौन सा एक गुण है जो तरल सतह के संकुचन के कारण बनता है? तो याद रखना ये क्या होगा आपका पृष्ठ तनाव, ठीक है, सरफेस टेंशन। ऑप्शन ए यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कह रहा है कि प्रकाश उत्सर्जक डायोड जिसे हम लोग एलईडी बोलते हैं, ठीक है, एलईडी इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों में प्रयोग किया जाता है, जिससे जैसे कि आपका टीवी को, टेलीविजन और डैश को छोड़कर, टेलीविजन दोस्तों जो है डैश छोड़ती है यहाँ पे पूछ रहा है, याद रखना इसका राइट आंसर यहाँ से रेडियो तरंग दोस्तों छोड़ती है, ठीक है, ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है, कह रहा है कि ध्वनि में, कह रहा है कि ध्वनि डैश में संचरण कर सकती है। ध्वनि दोस्तों जो है किस में संचरण कर सकती है? यहाँ पे राइट आंसर ये सभी विकल्प में, ठीक है, ये ठोस में भी कर सकता है, गैस में भी और द्रव में। ठोस द्रव गैस इस प्रकार से होता है, ठोस में सबसे ज़्यादा, उसके बाद द्रव में, उसके बाद गैस में होता है, ठीक है, ध्यान रखना इनमें से सभी विकल्प सही है, ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कह रहा है कि जब दोस्तों कह रहा है कि एक बूंद दोस्तों जो है एक द्रव की बूंद संयोजित होती है क्योंकि इसके कणों का जो आकर्षण होता है इसका संभव क्षेत्रफल न्यूनतम करता है, ठीक है, इस परिघटना को क्या कहते हैं? इस परिघटना को जो कहते हैं याद रखना पृष्ठ तनाव, ऑप्शन यहाँ से ए आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है, कह रहा है कि कार्बन मोनोऑक्साइड में प्रत्येक दोस्तों जो है एक ग्राम कार्बन के लिए लगभग कितना ऑक्सीजन होता है? एक ग्राम कार्बन के लिए कितना ऑक्सीजन होता है कार्बन मोनोऑक्साइड में, यानी कि दोस्तों जो है यहाँ पे सीओ में, तो याद रखना इसका राइट आंसर यहाँ से सी हो जाएगा, ये एक पॉइंट तीन तीन ग्राम, ऑप्शन सी यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कह रहा है कि जल उपचार के दोस्तों उर्नक, यहाँ पे उर्नन, उर्नन विधि में पानी डैश रसायन मिलाया जाता है। पानी जो है दोस्तों डैश रसायन मिलाया जाता है पानी में, कौन सा मिलाया जाता है? तो याद रखना ये सी हो जाएगा, धनात्मक आवेश इसमें मिलाया जाता है, ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहे हैं, कह रहे कि यूरिया आमतौर पर इस्तेमाल किए जाने वाला नाइट्रोजन आधारित उर्वरक है, ठीक है, इस बी, आ, के बीच करा के प्रक्रिया के दौरान आ, द्वारा तैयार किया जाता है, तो अमोनिया डैश और दोस्तों बताना है, तो अमोनिया और क्या होता है कार्बन डाइऑक्साइड, ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कह रहा है कि नाइट्रोमीथेन, क्या यहाँ पे नाइट्रोमीथेन का सही रासायनिक सूत्र क्या होगा? नाइट्रोमीथेन का सही रासायनिक सूत्र आपका हो जाएगा C H three N O two हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन यहाँ से बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे, कह रहे हैं कि खाने का सोडा, क्या यहाँ पे खाने का सोडा का वैज्ञानिक नाम, खाने का सोडा का जो वैज्ञानिक नाम होता है दोस्तों याद रखना सोडियम बाइकार्बोनेट, ठीक है, सोडियम बाइकार्बोनेट, इसका फॉर्मूला याद रखना N A S C O three, ठीक है, ऑप्शन यहाँ से डी आपका करेक्ट हो जाएगा। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, इसको आप याद रखना।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे, जोड़ा दिया है यहाँ पे आपको, यहाँ पे जो है विचार करना है इस पे, ठीक है। यहाँ पे देखिए एथेनॉल, एथेनॉल का दोस्तों यहाँ पे दिया है, उसके बाद देखिए करें कि सही मिलान वाला आपको यहाँ पे चुनना है कौन कौन सही है यहाँ पे, ठीक है। तो एथेनॉल का सूत्र C H three C H O, ये बिल्कुल आपका सही है। उसके बाद आपका तीन का सही है, वन ब्रोमो प्रोपेन, उसके बाद इसका formula C H three C H two C H two B R, ये भी आपका सही, एक तीन आपका सही, ऑप्शन ए यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछा है यहाँ पे, कह रहा है कि सहसंयोजी आबंध को डैश भी कहा जाता है। सहसंयोजी आबंध को डैश भी कहा जाता है, तो याद रखना आणविक बंध, क्या बोलते हैं इसे, आणविक बंध, ऑप्शन यहाँ से ए आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है, कह रहा है कि इनमें भाववाचक संज्ञा कौन सी है। भाववाचक संज्ञा दोस्तों बताना है कौन सी है, तो कौन सी हो जाएगा, यहाँ पे हिंदी है तो ये ईमानदारी, ईमानदारी एक प्रकार से भाव, भाववाचक संज्ञा में आता है, ऑप्शन बी हो जाएगा। संज्ञा कुल पांच प्रकार के होते हैं, याद रखना। वाच्य करे कितने प्रकार के थे, वाच्य दोस्तों जो होता है ये कितने प्रकार के होते हैं, तो याद रखना तीन प्रकार के, ठीक है, ऑप्शन ए हो जाएगा। और दोस्तों प्रकार और भेद से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, अच्छे से याद रखना इन सभी को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे, कर कि जिसकी तुलना न की जा सके वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए, यानी कि अनेक शब्द का एक शब्द जिसकी तुलना न की जा सके उसे क्या बोलते हैं, याद रखना ये अतुलनीय हो जाएगा। क्या होगा ये, अतुलनीय, ऑप्शन ए यहाँ से राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कर कि दांत का पर्यायवाची यहाँ पे नहीं है, दांत जो होता है दांत का यहाँ पे पर्यायवाची नहीं है, कौन सा ऑप्शन में, ठीक है। यहाँ पे देखिए दड़िम है, उसके बाद आपका यह दंत है, रसन, दसन और रदन, तो यहाँ पे कौन सा नहीं है, तो याद रखना ये दड़िम दोस्तों नहीं होगा, ऑप्शन ए यहाँ से रॉन्ग हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है, कर कि दिमाग चाटना, क्या यहाँ पे दिमाग चाटना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा। दिमाग चाटना मुहावरे का सही अर्थ दोस्तों याद रखना, इसका राइट आंसर हो जाएगा व्यर्थ बके जाना, व्यर्थ में बके जाना, ऑप्शन यहाँ से सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे, करें कि रिक्त स्थान को पूर्ति करें, ठीक है, रिक्त स्थान को यहाँ पे पूरा करेंगे। चिड़िया डैश है, चिड़िया दोस्तों डैश है तो चिड़िया चहचहाती है, चिड़िया क्या वो करती है, चहचहाती है, ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है, करें कि सही बर्तनी वाले, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है, एक शब्द दे देगा आपको, बोलेगा कि कौन सा इसमें सही शब्द लिखा हुआ है, यहाँ पे सही बर्तनी वाला शब्द चुनना है, तो ये बिछोना, ये बिछोना दोस्तों ये सही लिखा है, बिछोना होता है, ठीक है, ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे, करें कि दिए गए दोस्तों जो है वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है, कोई त्रुटि है, ठीक है। वाक्य क्या है, कहने की आवश्यकता नहीं है, नहीं कि पुरुष किंतु नारी एक दूसरे के पूरक है। यहाँ पे क्या गलत है, तो याद रखना ये सी हो जाएगा, पुरुष किंतु नारी, ये गलत है, ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे, करके रामधारी सिंह दिनकर को किस रचना के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार दोस्तों मिला था। ज्ञानपीठ पुरस्कार दोस्तों रामधारी सिंह दिनकर को किस रचना के लिए मिला था, तो याद रखना ये सी हो जाएगा, संस्कृति के चार अध्याय। क्या होगा ये, संस्कृति के चार अध्याय के लिए, ऑप्शन यहाँ से सी आपका राइट हो जाएगा। अब इंग्लिश है, इंग्लिश कोई भी स्किप करके नहीं चलेंगे, हम बार बार बोल रहे हैं, याद रखना डेली आप लोग रिविजन करेंगे, तीन से चार नंबर आपका सही होगा, ठीक है, सत्तर प्लस स्कोर करने के लिए तीन से चार आपका इनफ है, ठीक है, ध्यान रखना। तो यहाँ पे कंप्लीट करना है सेंटेंस को, यहाँ पे खाली जगह में क्या होगा, ठीक है।
Some people, uh, regret the world as an dash, यहाँ पे क्या होगा, तो इसका राइट आंसर यहाँ से हो जाएगा, यहाँ से इल्यूशन हो जाएगा, ऑप्शन सी यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है, यहाँ पे दिया है फिर से आपको फिल इन द ब्लैंक है। यहाँ पे देखेंगे as he cross the desert, desert he nearly dash to third when, uh, third, uh, thrust when he was forced to go without water for, uh, 4 days and 5 nights. Right answer यहाँ से 81 का ए हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे हो जाएगा ए, यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे सैनोनम। सैनोनम का मतलब क्या होता है, समान अर्थ वाला। यहाँ पे क्या दिया है, यहाँ पे, अ, दिया है पी, अ, पोइग्नेंट। पोइग्नेंट का दोस्तों बताना है क्या होगा, तो यहाँ पे राइट आंसर उसका सैड हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है, इसके लिए दोस्तों आपको जो है बेस्ट वर्ड यहाँ पे देना है, बेस्ट एक्सप्रेस मीनिंग वाला वर्ड यहाँ पे चुनना है, ठीक है। टर्न डाउन, टर्न डाउन दोस्तों आपका क्या हो जाएगा, तो यहाँ से बी हो जाएगा, रिजेक्ट, ऑप्शन यहाँ से बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पे देखेंगे, यहाँ पे चेंज इन दो, अ, क्या दिया है आपको, अ, चेंज एक्टिव टू पैसिव, यहाँ पे क्या दिया एक्टिव टू पैसिव में चेंज करने के लिए, ठीक है। यहाँ पे दिया है one should not given, uh, give, उसके बाद अनसॉलिसिटेड एडवाइस, ये राइट आंसर इसका जो है डी हो जाएगा, ठीक है। Unsolicited advice should not given, option D हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है, यहाँ पे दिया है राकेश अभी तक कह रहा है कि इंदौर नहीं पहुंचा, इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन करना है, राकेश अभी तक इंदौर नहीं पहुंचा है, राइट आंसर यहाँ से जस्ट सी हो जाएगा, Rakesh has not reached Indore yet, ठीक है, ऑप्शन यहाँ से सी आपका करेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे, यहाँ पे रीजनिंग देखेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पे इसको कैसे बनाया है, यहाँ पे एक जो यहाँ पे क्या किया है 46 का देखिए नानमा यहाँ पे स्क्वायर किया, इसको आप स्क्वायर कीजिए तो 81 हो गया, 81 में छः के 36 घटाएंगे तो कितना होगा, ये 45 हो जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार 11 का स्क्वायर कीजिए तो आपका कितना 121 हो गया, और यहाँ पे 8 का स्क्वायर 64 कितना हो गया, ये 57 हो गया। इसी प्रकार आपका ये अठी अठी चौंसठ और तीन तीन नौ, तो कितना हो जाएगा ये 55, 55 यानी कि ऑप्शन यहाँ से ए आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इसका स्क्वायर और इसका स्क्वायर क्या किया, घटाया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे। यहाँ पे करें कि वाट के जगह पे क्या होगा, तो देखिए 17 को कितना बार गुना करेंगे दोस्तों, तो 153 होगा। तो 17 को दोस्तों 9 बार गुना किया है तो 53 हो रहा है, ठीक है। तो इसी प्रकार 24 में भी 9 से गुना कर दीजिए तो कितना हो जाएगा, तो ये, ये हो जाएगा 216, ऑप्शन यहाँ से बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे दे शोभा, क्या यहाँ पे शोभा कह रहा है यहाँ पे कि आशीष की भांजी है, शोभा आशीष की भांजी है, आशीष की माँ प्रिया है, कमला प्रिया की माँ है, हरि दोस्तों जो है कमला की पति है, कृष्णा हरि की सास है, तो शोभा का हरि से क्या संबंध है, ठीक है। यहाँ पे इसको आप लोग बनाएंगे, इसका सोल्यूशन आपको pdf में दे देंगे। ये लंबा थोड़ा जाएगा, ये ऊपर से लेके यहाँ तक आता है, ठीक है। इसका राइट आंसर यहाँ से 88 का जो है बी हो जाएगा, परपोती निकलेगा, क्या निकलेगा, परपोती, ऑप्शन बी हो जाएगा।
नेक्स्ट देखिए यहाँ पे क्या पूछ रहा है, यहाँ पे कह रहा है कि एक व्यक्ति है जो पश्चिम की ओर चलना प्रारंभ करती है। डायग्राम को आप अच्छे से याद रखना, हम बार बार बोल रहे हैं, ठीक है, क्योंकि कंफ्यूजन होता है। ये जो आपका होता है याद रखना, ये आपका नॉर्थ होता है, ये साउथ, ये आपका ईस्ट होता है और ये आपका वेस्ट होता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए वो जो है पश्चिम की ओर चलती है, यानी कि इधर चल रही है, तो इधर आप जो है एक बिंदु से चला दीजिए, पश्चिम की ओर चलती है। और आप खुद बैठे हुए अगर बना रहे हैं या बैठे हुए आप देख रहे हैं ये सेट को, तो आप खुद चलिए, खुद अपना दायां हाथ जो है दायां हाथ की आप मोड़िए, दाएं मुड़ता है तो ये आपका दायां मुड़ गया, ठीक है। फिर वो दायां मुड़ता है, फिर दे अंत में वो बायां मुड़ जाता है, तो बायां मतलब बायां ऊपर चला गया इस बार, तो ऊपर जो चला गया तो ये ऊपर की ओर ये देखता है, तो यानी कि कह रहा है कि अब वह किस दिशा की ओर जा रहा है, तो यानी कि देखिए ऊपर आपका क्या है, नॉर्थ है, यानी कि उत्तर। ऑप्शन यहाँ से क्या हो जाएगा, ए आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पे क्या पूछ रहा है, यहाँ पे कह रहा है कि कूट भाषा में फोन को इतना लिखा जाता है, मंडे को इतना लिखा जाता है, वेडनेसडे को क्या लिखेंगे। देखिए फोन में कितने वर्ड है, पांच वर्ड है तो पांच लिख दिया है। मंडे में कितने वर्ड है, छः वर्ड है, छः लिख दिया है। यहाँ पे वेडनेसडे में दोस्तों कितना वर्ड है तो गिनेंगे तो नौ वर्ड है। ऑप्शन यहाँ से सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पे क्या पूछ रहा है, यहाँ पे दोस्तों इक्यानवे का देखेंगे, इक्यानवे का आप लोग जो है pdf लेके बनाएंगे, इसका राइट आंसर यहाँ से बिरानवे पॉइंट छियासठ ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे, इसका भी दोस्तों आप लोग जो है pdf लेके ही बनाएंगे, ठीक है। ये सब सवाल थोड़ा लंबा बनता है, इसका राइट आंसर यहाँ से डी हो जाएगा। ये दोस्तों आ, आ, अपर्याप्त नतीजे इसका निकल जाएगा, ऑप्शन यहाँ से डी हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे क्या, यहाँ पे ए का आय दस परसेंट, बी की आय पंद्रह प्रतिशत और सी का कितना है बीस प्रतिशत, ठीक है। तो ए का दस है, बी का कितना है पंद्रह है और सी का कितना है यहाँ से बीस है। तो यहाँ पे अनुपात निकालेंगे तो पहले ए अनुपात यहाँ पे बी लिख दीजिए, बी अनुपात यहाँ पे सी लिख दिए, ठीक है। इसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे लिख देंगे तो कितना, तो पंद्रह अनुपात दस, ठीक है। इसी प्रकार आपका यहाँ पे बीस अनुपात कितना हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आप गुना कर लीजिए, गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये पंद्रह दूना तीस यानी कि तीन सौ, ये कितना हो गया बीस धन दो, दो सौ, ये आपका पंद्रह धन डेढ़ सौ। अब इसको काटेंगे तो छः निकलेगा, चार निकलेगा और तीन निकल जाएगा, इतना आपका निकल गया। अब इसी का दोस्तों यहाँ पे ये योग दिया है तीनों का अठहत्तर सौ, ठीक है। तो छः चार दस तीन तेरह, तेरह बराबर ये कितना हो गया अठहत्तर सौ, अठहत्तर सौ तो तेरह छक्के कितना हो गया अठहत्तर, एक बराबर आपको कितना निकल गया साठ। अभी सभी को गुना कर लीजिए, आपको राइट आंसर निकल जाएगा। यहाँ पे किसका मांग रहा है, बी का मांग रहा है, तो बी का आपको कितना निकला है चार, तो चार गुना साठ करेंगे तो कितना आएगा दो सौ गुना चार, दो सौ गुना छः का चौबीस, ठीक है, चौबीस सौ इसका राइट आंसर निकल जाएगा, ठीक है। ऑप्शन यहाँ से क्या हो जाएगा, यहाँ से ऑप्शन ये छः सौ निकलेगा। यहाँ पे दोस्तों तेरह छक्का अठहत्तर, ये छः सौ निकलता, साठ नहीं छः सौ, तो छः सौ को अगर चार से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा आपका छः सौ, छः चौका चौबीस, चौबीस इसको राइट आंसर। ऑप्शन देख लीजिए किस में है, ऑप्शन यहाँ से ये सी में है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट देखिए यहाँ पे क्या पूछ रहा है, ये सवाल आपको हम बताएं कितना बार अच्छा से। देखिए इस सवाल को याद रखना, जब लंबाई की बात आए तो याद रखना लंबाई की बात में क्या होता है, तो रेलगाड़ी की लंबाई जुड़ता है। अगर खंबा रहे तो ओनली रेलगाड़ी की लंबाई आपका टोटल दूरी हो जाता है, ठीक है। अगर प्लेटफॉर्म रहे एड तो प्लेटफॉर्म और रेलगाड़ी को दोनों को जोड़ के जो दूरी बनेगा वो आपका टोटल दूरी होता है, ठीक है। दोनों का देखिए यहाँ पे दिया है रेलगाड़ी और प्लेटफॉर्म का लंबाई कितना है, समान है, समान है सबसे पहले, ठीक है, यानी दोनों का क्या है, एक्स एक्स है, कुछ भी है, ठीक है, टू एक्स है। देखिए रेलगाड़ी के यहाँ पे दोस्तों चाल दे दिया नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से चलते हुए प्लेटफॉर्म का एक टिक एक मिनट में दोस्तों पार कर लेती है। तो यहाँ पे कुल दूरी, तो डायरेक्ट आपको चाल क्या निकाल लेना, दूरी, तो दूरी बराबर क्या होता है, चाल गुना समय। तो चाल आपका क्या है, नब्बे है। और देखिए यहाँ पे ये मीटर में आपको यहाँ पे मांग रहा है, ये किलोमीटर प्रति घंटा में, तो मीटर में बदलेंगे तो क्या करेंगे, पाँच बटे अठारह से इसको क्या करेंगे, गुना करेंगे। और यहाँ पे समय देखिए एक मिनट है, तो एक मिनट को भी यहाँ पे सेकेंड में बदलेंगे तो ये कितना हो जाएगा, साठ सेकेंड हो जाएगा, ठीक है। अठारह पंचे आपका क्या हो गया, नब्बे, पच्चीस हो गया, पच्चीस का कितना होता है, डेढ़ सौ, डेढ़ सौ मतलब क्या, पंद्रह सौ। ये दोनों का दूरी जो निकला आपको कितना निकला, पंद्रह सौ। अब यहाँ पे देखिए बताए रेलगाड़ी की लंबाई कितना होता है, यहाँ पे जो हम लोग निकाले हैं रेलगाड़ी प्लस प्लेटफॉर्म का निकाले हैं, तो दो से आप भाग दे दीजिए और यहाँ पे क्या है, समान है, तो यानी कि जितना आपका रेलगाड़ी की लंबाई निकलेगा उतने आपका प्लेटफॉर्म का भी निकलेगा। तो पंद्रह सौ में दो सौ दो से भाग देंगे तो कितना निकलेगा, साढ़े सात सौ, सात सौ पचास मीटर दोस्तों जो है रेलगाड़ी की लंबाई हो जाएगा, ठीक है। रेलगाड़ी की भी लंबाई सात सौ पचास और प्लेटफॉर्म का भी लंबाई सात सौ पचास। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा, सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे इसको भी आप लोग जो है pdf लेके बनाएंगे, मोस्टली इसका जो आंसर दोस्तों आता है ये आपका आएगा पाँच पॉइंट जो है पाँच आ जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है, यहाँ पे दिया है एक संख्या है जब कह रहा है कि पाँच से विभाजित की जाती है तो तीन शेष बचता है, ठीक है। तो उसी संख्या के वर्ग को पाँच से विभाजित करने पर क्या शेष बचेगा। कॉमन सेंस से यहाँ पे यहाँ पे आप दिमाग लगाइए कि पाँच से कौन सी संख्या में भाग देंगे कि दोस्तों तीन शेष बचेगा। तो आठ ऐसी संख्या है जो पाँच से भाग देंगे तो तीन शेष बचेगा, ठीक है। अब यहाँ पे संख्या आपको पता चल गया आठ है, अब इसका वर्ग कर लीजिए तो अठी अठी कितना हो गया चौंसठ, चौंसठ में फिर से पाँच से भाग दे दीजिए, तो चौंसठ में फिर से भाग देंगे तो कितना हो जाएगा पाँच का पाँच, यहाँ पे कितना बचा आपका एक और यहाँ पे चार, चौदह, पाँच दूना दस यानी कि चार, चार शेष इसका बच जाएगा। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा, डी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे क्या पूछ रहा है, यहाँ पे देखिए इसको आप लोग सरलीकरण करेंगे, बहुत ही ईजी है। नौ प्लस एक्स, नौ प्लस एक्स बटे नौ हो गया रूट में बराबर यहाँ पे क्या हो जाएगा तेरह बटे तीन। यहाँ पे अगर दोनों साइड अगर स्क्वायर करेंगे तो ये रूट हट जाएगा, नौ प्लस एक्स बटे क्या हो गया ये नौ हो गया बराबर एक सौ उनहत्तर बटे आपका तीन तीन नौ, नौ नौ कट गया, इधर से नौ घट गया तो ये एक्स बराबर कितना निकला एक सौ साठ। ऑप्शन देख लीजिए किस में है, बी में, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पे क्या पूछ रहा है, कि एक वस्तु है जो पैंतीस प्रतिशत छूट पर छब्बीस रुपया में बेची जाती है, ठीक है। ध्यान दीजिए यहाँ पे पैंतीस प्रतिशत की छूट दी जाती है तो इतना में बेची जाती है, यानी कि एसपी आपको दे दिया है कितना, छब्बीस सौ रुपया, छब्बीस हज़ार दे दिया, छब्बीस हज़ार दे दिया है। तो एमपी अगर हम लोग दोस्तों अगर मान ले फिक्स रेट कितना था इसका, तो एक्स था अंकित मूल्य, तो एक्स का ये पैंतीस प्रतिशत छूट दे रहा है तो बेच कितना में होगा, यानी कि बेचा कितना में ये पैंसठ प्रतिशत पे, पैंसठ बट्टा एक सौ बराबर तो ये बिक्रय मूल्य कितना छब्बीस छब्बीस हज़ार, ठीक है। तेरह पचे पैंसठ और तेरह दूना यहाँ पे छब्बीस, क्या हो जाएगा तीन गो जीरो, यहाँ पे पाँच चौके बीस, पाँच चौके बीस यानी कि दो गो जीरो, कितना निकला ये चालीस हज़ार निकल गया, कितना चालीस हज़ार निकल गया, चालीस हज़ार यहाँ पे अंकित मूल्य निकला। अब यहाँ पे कह रहा है कि यदि पंद्रह प्रतिशत छूट दिया जाए तो विक्रय मूल्य क्या होगा, तो पंद्रह प्रतिशत छूट का मतलब फिर इसको बेचेगा पचासी प्रतिशत में बटे एक सौ, गुना कर लीजिए। अब यहाँ पे गुना कीजिए तो आठ पंच अरे पाँच चौके बीस जीरो, आठ चौके बत्तीस, यहाँ पे दो कितना हो जाएगा चौंतीस, चौंतीस हज़ार इसका राइट आंसर। देख लीजिए कितना नंबर ऑप्शन में, ऑप्शन डी में है, डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे क्या पूछ रहा है, यहाँ पे कह रहा है कि पचास विद्यार्थी का औसत कितना है, पैंतालीस के जी है, तो पचास गुना अगर दोस्तों पैंतालीस करेंगे तो कितना आएगा, पचास गुना पैंतालीस करेंगे तो आपको आएगा बाईस पचास आएगा, ठीक है। उसके बाद कह रहा है कि एक दोस्तों विद्यार्थी चला गया और चला जाने के बाद दोस्तों वो जो है मात्र वजन औसत वजन में जो है एक सौ ग्राम का घाटा यानी कि कमी हो गया, एक सौ ग्राम ओनली। तो एक सौ ग्राम का कमी हुआ तो ये बचा कितना उनचास और गुना यहाँ पे कितना बचा चौवालीस पॉइंट नौ ग्राम बच गया, बराबर इसको जो गुना करेंगे तो कितना निकलेगा आपका बाईस जीरो जीरो एक निकल गया, ठीक है। अब यहाँ पे कह रहा है कि कक्षा से जो गया उसका दोस्तों जो है एज कितना था, सॉरी वजन कितना था पूछ रहा है, तो आप घटा लीजिए, इसमें से घटाएंगे तो उनचास पॉइंट नौ निकल जाएगा, कितना उनचास पॉइंट नौ, ऑप्शन यहाँ से सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पे क्या पूछ रहा है, इसका सॉल्यूशन आप लोग pdf लेके बनाएंगे, ये थोड़ा लंबा आ जाएगा, ठीक है। इसका राइट आंसर यहाँ से बता देते हैं, इसका राइट आंसर तीन पॉइंट बीस आपका हो जाएगा, यानी कि तीन बजकर बीस मिनट, ऑप्शन यहाँ से बी आपका करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों ये था आपका जो है खान सर का जब हम लोग सीरीज फाइव लगा रहे थे उसमें आपका ये सेट नंबर पच्चीस था, ठीक है। I hope कि ये सेशन आपको अच्छा लगा, अच्छा लगा तो आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को लाइक करना और इस वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करना, और इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट सेट में। जय हिंद।